Welcome to HM classes. HM classes के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज हम कवर कर रहे हैं RPSC Assistant Professor 2020 Business Administration Result Declare कर दिया गया है। आप सभी को इंतज़ार था और आज रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है। और आज हम इसमें कवर कर रहे हैं Cutoff Marks मेन और रिजर्व लिस्ट दोनों की। और जो कट ऑफ है वो अनएक्सपेक्टेबल थी, जितनी कट ऑफ अभी गई है वो बहुत हाई कट ऑफ गई है और इतना एक्सपेक्ट नहीं किया गया था। चलिए हम कवर करते हैं। चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आरपीएससी की मेन वेबसाइट पर आएंगे। आज सभी के लिए जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं उन सभी को हमारी तरफ से कॉन्ग्रेचुलेशंस। और कट ऑफ देखेंगे आप, काफ़ी हाई है, इतनी कट ऑफ नहीं सोची गई थी। जनरल की जहाँ पे हम 128 से 30 या 135 तक सोच रहे थे, वो जनरल की कट ऑफ गई है 144.30। उसके बाद आप बात करते हैं ईडब्ल्यूएस में, तो इसमें भी हाई है, 134.19 है। एससी में बात करें तो 118.28 है और एसटी में बात करें तो 110.74 है। ओबीसी में अगर देखें तो 138.07 है। एमबीसी में 119.12 है। ये फाइनल सिलेक्शन लिस्ट है, पर लेकिन अगर आप इसमें देखेंगे तो काफ़ी कैंडिडेट हैं जो प्रोविजनल हैं, तो डेफिनेटली जो प्रोविजनल है उनको अपनी एलिजिबिलिटी अभी आ, करनी पड़ेगी क्लियर। अगर वो नहीं कर पाते हैं तो जो रिजर्व लिस्ट है उन कैंडिडेट को भी डेफिनेटली मौका मिलेगा। हम अगर आरक्षित सूची रिजर्व लिस्ट की बात करें तो उसमें भी 126 कैंडिडेट सेलेक्ट हैं और उसमें जो कट ऑफ है जनरल की 128.98 है, ईडब्ल्यूएस की 120.64 है, एससी में 104.13 है, एसटी में 92.01 है, ओबीसी में 123.06 है और एमबीसी में 94.92 है। अब एक बात एक देख सकते हैं आप, ये रिजर्व लिस्ट काफ़ी कम है, लेकिन रिजर्व लिस्ट में जो भी व्यक्ति अपनी कैटेगरी में फर्स्ट नंबर पर है उनको डेफिनेटली चांस मिलेगा, लेकिन इस प्रोसेस में समय लग जाता है, तो ये समय छः से छः महीने से एक साल तक भी लग सकता है। तो रिजर्व लिस्ट वाले भी घबराए नहीं, रिजर्व लिस्ट में जो टॉप पे है उनको भी आने वाले समय में मौका मिलेगा, जैसे कि ईएफएम और ईबीएसटी में भी मिला है तो उनको भी मिलेगा। तो फिर से कॉन्ग्रेचुलेशन हमारी तरफ से जो भी सेलेक्ट हुए हैं। जैसे ही नया अपडेट आता है इससे संबंधित मैं आपको सूचित कर दूंगा। चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.